हे एवरीवन, नमस्ते and welcome back to my channel. कैसे हैं आप सभी? I really hope मेरे सारे फ्रेंड्स बहुत अच्छे होंगे। आज की वीडियो में मैं आपके साथ में DIY शेयर करने वाली हूँ और ऐसे DIY हम करेंगे जैसे मार्केट से हम खरीद कर लाते हैं ना, बिल्कुल ऐसे हम अपने घर पर बना सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का ये इंटरेस्टिंग सा वीडियो। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको कुछ दिखाने वाली हूँ। तो ये है मेरी स्विंग मशीन। लास्ट वीडियो में मैंने आपके साथ कहा था ना, मैंने एक स्विंग मशीन ऑर्डर की है, तो फाइनली आ गई है और काफ़ी टाइम से मैं इसको लेना चाहती थी। और इस मेरे पास मशीन थी जो पैडल वाली होती है ना पुरानी, वो भी ओशा की ही थी, तो मैंने उसको अपनी मेड को दे दी। वो सिलाई सीख रही थी और वो काफ़ी ज़्यादा स्पेस भी लेती है, तो मुझे चाहिए थी कि छोटी सी हो, क्योंकि इतनी ज़्यादा सिलाई तो करनी नहीं होती, कभी कभी करनी होती है। और ये इस तरह की पैकेजिंग में मुझे मिली है, मैंने इसे अमेज़ोन से लिया है, बहुत ही प्यारी है। तो लेने से पहले ना मैंने एक बार शॉप में जाकर भी देखा, मैं क्रोमा में गई थी, वहाँ पर थी। तो एक बार जब भी आप कुछ खरीदते हैं ना तो सामने अगर आप देख लें कि, क्योंकि अगर आपको पता नहीं है कि किस तरह की होती है, क्योंकि मैंने अभी तक किसी के पास, मैंने अपने आसपास मैंने कभी देखा नहीं था कि कैसे होती है, बस मैंने वीडियोस वगैरह में ही देखा था और ऑनलाइन देखा था। तो मैंने सोचा एक बार जाके शॉप में देखूं कि कैसी है, क्वालिटी कैसी है, कैसे वर्क करती है। तो मैं वहाँ जाकर मैंने देखा। उसके बाद वहाँ पर क्या था ना, मुझे थोड़ी महंगी ये पड़ रही थी और अमेज़ोन में इसमें थोड़ा बहुत इसमें डिस्काउंट भी था, तो मैंने वहीं से खरीदी है। और ये मैंने खुद से खरीदी है, कोई रिस्पॉन्सर वीडियो नहीं है। और चलिए, तो इसमें ना ये नीचे से इस तरीके से यहाँ पे लगा होता है और इसके अंदर इसमें जो है इसकी जो धागे वगैरह होते हैं, इसके जो काफ़ी सारा जो भी टूल्स वगैरह होते हैं इसके अंदर रहते हैं। तो यहाँ पर मैं ऊपर ना दिया हुआ है यहाँ पे, तो आप जो इसकी जो नीचे की जो क्या कहते हैं इसको, ये भी मैं भूल गई हूँ अभी, तो इसको मैंने भर दिया। वीडियो में देख सकते हैं कैसे कैसे मैं कर रही हूँ, लेकिन इसका मैं पूरा आपको डेमो दूंगी, अलग से मैं इसका रिव्यू शेयर करूंगी। एक बार यूज़ करने के बाद मैं आपके साथ में जब थोड़ा मैं दो चार दिन इसको यूज़ करूंगी ना, तो मैं आपके साथ में इसका पूरा मैं डिटेल में जो है इसका रिव्यू शेयर करूंगी एंड इसका डेमो भी मैं आपको दूंगी कैसे कैसे इसको यूज़ कर सकते हैं। क्योंकि मुझे भी ना पहले लग रहा था कि पता नहीं कैसे होगा, लेकिन बहुत ही आसान है इसको चलाना और आप देख सकते हैं बहुत बढ़िया से ना इसमें सिलाई आ रही है। और मैंने इसमें ना एम्ब्रॉयडरी भी करी है, वो मैं आपको कभी दिखाऊंगी। सबसे पहले तो मुझे यही था कि मैं इसमें क्या क्या अलग अलग तरह की सिलाइयाँ मैं इसमें लगा सकती हूँ। और ये वो कर्टन है ना जो मैंने लास्ट वीडियो में लगा रही थी, तो कुछ फ्रेंड्स ने कहा था कि ये बिल्कुल प्लेन हो गए हैं, थोड़ा सा इसमें ना कुछ डिज़ाइन होना चाहिए। तो मैंने कहा था कि मैं इनमें DIY करूँगी। तो यहाँ पर पॉम पॉम वाली लेस है ना, इसको मैंने यहाँ पे लगा दिया है। लास्ट आपने देखा होगा मैंने दिवाली पे पॉम पॉम वाली लेस लाई थी, मैंने काफ़ी सारे DIY किए थे, तो बच गई थी, तो मैंने इसको यहाँ पर मैंने लगा दिया है।
अब मैंने ना जो कर्टन्स हैं उनको मैंने बिछा के cello tape, masking tape sorry, उससे मैंने इसको चिपका दिया ताकि ये हिले नहीं, क्योंकि फ़ैन चल रहा है ना। अब मैंने यहाँ पे एक्रेलिक कलर लिए हैं और ये पटैटो है, इसको मैंने ट्रायंगल की शेप में मैंने कट कर लिया है। तो यहाँ पर हम पेंटिंग करने वाले हैं और ये कोको है ना, ये कुछ काम नहीं करने, जब भी मैं कोई वीडियो शूट कर रही होती, कुछ भी कर रही होती तो इसको बीच में आना ही होता है। तो इसको मैं हटाने की कोशिश कर रही हूँ। इसमें जितने भी यहाँ पे मास्किंग टेप लगे हुए थे ना, इसने पूरा इसको ख़राब कर दिया है। तो चलिए मैंने यहाँ पर जो है येलो कलर में कर रही हूँ और आप देख सकते हैं पटैटो से ना कितना बढ़िया सा डिज़ाइन बन जाता है। आपको ज़्यादा कुछ नहीं करना है। मुझे यहाँ पर ना दोनों कर्टन्स में 10 मिनट लगे हैं, इससे ज़्यादा बिल्कुल भी नहीं। ये देखिए मैंने इसमें येलो एंड पिंक कलर के मैंने यहाँ पे ट्रायंगल के डिज़ाइन मैंने बनाए हैं। बस आपको क्या करना है, पटैटो को कट करके और सिंपल उसमें आपको ब्रश से कलर लगाना है और ये देखिए बहुत ही अच्छा आप डिज़ाइन बना सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे ट्रायंगल शेप में डिज़ाइन बनाया है। आप इसमें सर्कल बना सकते हैं, ओवल बना सकते हैं, स्टार बना सकते हैं, फ्लावर की शेप में बना सकते हैं। वैसे तो मेरे पास जो आते हैं ना बाटिक प्रिंट हम बनाते हैं वो वाले भी थे मेरे पास, लेकिन मुझे था कि थोड़ा सा ट्रायंगल वाला बनाऊँ तो अच्छा लगेगा। तो ये देखिए अब हमने लगा दिया है और आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको कैसा लग रहा है। पहले प्लेन वाइट लगाए थे हमने, लास्ट वीडियो में आपने देखा होगा, तो मुझे लगा कि यार थोड़ा प्लेन हो गए हैं, थोड़ा इसमें डिज़ाइन होना चाहिए। तो ये यहाँ पर मुझे तो काफ़ी पसंद आ रहा है और घर पर तो मेरी बेटी को सबसे ज़्यादा अच्छा लगा, उसने कहा बहुत ही ज़्यादा अच्छे लग रहे हैं। अच्छा, काफ़ी सारे फ्रेंड्स मुझे पूछ रहे थे कि मैं कौन से कलर यूज़ करती हूँ अपने DIY में, जो फैब्रिक में मैं करती हूँ। ये एक्रेलिक फैब्रिक कलर हैं, आप इन्हें वॉश कर सकते हैं, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होंगे और कलर करने के बाद आपको कुछ लगाने की भी ज़रूरत नहीं है। बस इनको ना जब आप कलर करेंगे और कपड़े में अगर किसी भी फैब्रिक में अगर आप कलर कर रहे हैं ना, तो उसी समय ना इसमें आयनिंग मत कीजिएगा। 8-10 घंटे के बाद आप आयनिंग करेंगे तो सही रहेगा, क्योंकि ये ड्राई तो जल्दी हो जाते हैं लेकिन थोड़ा सा इसमें टाइम लगता है, इसमें रबड़ जैसा टेक्सचर आपको लगेगा, तो इसको थोड़ा ड्राई होने में टाइम लगता है। उसी समय 1-2 घंटे में आप इसमें आयनिंग ना करें उस कपड़े में, 8-10 घंटे के बाद उसमें आयनिंग कर सकते हैं। तो किसी भी फैब्रिक में, वुडन में, कहीं पर भी आप ये वाले जो एक्रेलिक पेंट होते हैं इन्हें कर सकते हैं, ये वॉशेबल होते हैं। तो अभी अभी एक पार्सल मेरे पास आया है और मैंने एक जो है जूस, जूसर मशीन मैंने मंगाई है। तो चलिए इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं और बाकी के जो DIY है मैं अभी आपके साथ इसके बाद में शेयर करती हूँ।
तो चलिए दोस्तों बनाते हैं नेक्स्ट DIY. तो यहाँ पर मैंने ना इस बॉक्स में सारा ना RESINS ART का सामान रखा हुआ है। ऐसे मेरे पास DIY के बहुत सारे मैंने बना रखे हैं बॉक्स, उसमें अलग अलग तरह का मैं सामान ऑर्गेनाइज करके रखती हूँ। तो यहाँ पर इसमें मैंने RESINS ART रखी है और RESINS ART को मैं फ़र्स्ट टाइम कर रही हूँ और सच यकीन मानिए जब मैंने बनाया ना, ये बहुत ही आसान है। अगर आपने भी नहीं बनाई है, आप बनाना चाहते हैं तो बहुत आसानी से आप भी बना सकते हैं। तो ये एक वुडन ट्रे है जो मैंने बहुत पहले बंजारा मार्केट से दो सौ रुपये की मैंने ली थी और ये मैंने एक प्रिंट आउट निकलवाया है, ये पिंटरेस्ट से मैंने लिया हुआ है। तो आप इस तरीके से ना बहुत सारे डिज़ाइंस आपको पिंटरेस्ट में या कहीं से भी गूगल से भी आप ले सकते हैं। इस तरीके से ये इस तरीके से ना आपको कट करना है, आप वीडियो में देख सकते हैं। साइड से मैंने कट कर लिया है और इसके बाद मैंने यहाँ पे फेविकॉल लिया है, नॉर्मल जो फेविकॉल होता है उससे मैंने इसको चिपका लिया है ट्रे पे। और इस तरह इस वाली साइज़ की अगर आप ट्रे मार्केट में लेने जाएंगे ना, ये वाली इस तरह के आजकल काफ़ी ट्रेंड में है, आपने अमेज़ोन में भी देख सकते हैं। और सेम इसी डिज़ाइन में मैंने अमेज़ोन में देखी थी, तभी मैंने सोचा था कि मैं भी बनाऊंगी। और यहाँ पर मैंने पहले इसको पेपर को चिपका लिया है, उसके बाद मैं एक्रेलिक पेंट कर रही हूँ। ये ब्राउन कलर है ताकि इससे थोड़ा सा ये मैचिंग का हो जाए, तो मैं इसमें वाइट कलर मिक्स करके लगा दिया है।
अब यहाँ पर जो पिक्चर बनी हुई है ना, इसको थोड़ा सा इन्हेंस करने के लिए मैंने इसके जो फ्लावर हैं उसको थोड़ा सा मैंने आउटलाइन देकर, जैसे काव बनी है उसमें ब्लैक आउटलाइन मैंने दी है ताकि थोड़ा सा ये उभर जाए, ताकि दिखें ये। तो इस तरीके से आप भी डिज़ाइन कर सकते हैं। और मैंने कुछ डॉट डॉट लगाए हैं, ये पर्ल वाइट कलर है, इसे मैंने डॉट डॉट लगा के थोड़ा सा और ये खूबसूरत लगे। और साइड में मैंने यहाँ पे गोल्डन कलर में लगा रही हूँ, और ये भी एक्रेलिक का ही है, एक्रेलिक गोल्डन पेंट है ये, और मैं इसे फिंगर से लगा रही हूँ, आप ब्रश से भी लगा सकते हैं। तो अगर आप भी फर्स्ट टाइम RESINS ART कर रहे हैं ना तो आप कर सकते हैं, बहुत ही आसान है इसको करना। मैं भी फर्स्ट टाइम कर रही हूँ। बहुत पहले मैंने एक दो वीडियो देखी थी और मेरा बहुत मन था कि मैं भी बनाऊँ, तो फाइनली आज वो दिन आ गया है। मतलब दिवाली से मैंने ला के रखा हुआ सामान आज मैं बना रही हूँ। तो इसे कैसे लेना है, इसमें दो होते हैं ना ये लिक्विड, तो हार्डनर और रेजन, और इसका जो रेशो है ना वो है टू इंच टू वन। जितना आप रेजन लेते हैं उसका ठीक हाफ आपको हार्डनर लेना है। तो इसको मैंने एक जो ये डिस्पोजल ग्लास होता है ना पेपर का, इसमें मैंने इसको अच्छे से मिक्स कर दिया दोनों को। उसके बाद मैंने जो मेरी ट्रे है उसमें मैंने कुछ एक सिल्वर गोल्डन के जो सितारे होते हैं ना छोटे छोटे से, वो मैंने इसमें फैला दिए हैं ताकि और भी अच्छा लगे। और उसके बाद मैंने इसमें रेजन को इस तरीके से मैंने डाल दिया है और मैं पूरी ट्रे में इसको फैला रही हूँ। आप ग्लव्स ज़रूर पहन के रखिए क्योंकि ये केमिकल होता है, हाथ में लग जाएगा तो आपको प्रॉब्लम हो जाएगी। तो इसलिए मैंने ग्लव्स पहना है और अगर हाथों में भी लग जाए तो कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पर मैं ना इसके चारों तरफ इसको सील कर रही हूँ। ये ना एक जो है इसको वाटरप्रूफ बना देगा हमारी जो वुडन की ट्रे है। फिर आप इसको ना वॉश भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ये एकदम इसको सील कर देगा। तो यहाँ पर ऊपर साइड में भी लगा रही हूँ, चारों तरफ लगा दिया है मैंने। तो क्या है ना, अगर आप इसमें कुछ मोतियाँ वगैरह लगाते हैं या कुछ फ्लावर वगैरह लगाते हैं तो आपको जो आपने लिक्विड बनाया है रेजन, उसको आपको थोड़ा मोटी लेयर आपको रखनी पड़ेगी। मैंने खाली यहाँ पे पेपर लगाया तो मैंने पतली लेयर लगाई है। तो चलिए अब इसको हम ड्राई होने के लिए रख देते हैं। अब यहाँ पर हम बनाएंगे कोस्टर। कोस्टर बनाने के लिए मैंने यहाँ पे एक रबड़ की मैंने ये मोल्डिंग ट्रे है वो ली है। अलग अलग शेप में भी आती है, आप ले सकते हैं अलग अलग डिज़ाइन में, स्क्वायर में या बड़े साइज़ में भी आप ले सकते हैं। सबसे पहले मैंने यहाँ पे रेजन डाला, उसके बाद में यहाँ पर कुछ ये ड्राई फ्लावर्स होते हैं ना, ये ओरिजिनल हैं, ये ड्राई किए हुए हैं, तो इन्हें मैं यहाँ पे लगा दूँगी, बहुत ही सुंदर लगते हैं। तो आप यहाँ पे जो रोज़ वगैरह होते हैं फ्लावर, उन्हें भी लगा सकते हैं। तो अभी हमने खाली पेपर पे लगाया था ट्रे पे, तो पतली लेयर हमने बनाई थी। यहाँ पर हम थोड़ी मोटी लेयर रखेंगे। तो यहाँ पर मैंने कुछ सिल्वर और गोल्डन जो डस्ट पार्टिकल होते हैं वो भी हमने डाल दिया है। और यहाँ पर ना ये मैं ट्रांसपेरेंट वाला डिज़ाइन में बना रही हूँ। अगर आप कलर में बनाना चाहते हैं ना तो वो भी आप बना सकते हैं। इसमें कलर्स आते हैं तो आप रेजन में ना वो कलर मिक्स कर दीजिए तो बहुत ही अच्छा सा कलर भी बन जाएगा। आजकल काफ़ी ट्रेंड में है, आपने देखा होगा।
और ये हमारी ट्रे ड्राई हो गई है। अगर आप सर्दियों में बनाते हैं तो इसको पूरा एक दो दिन लगेंगे ड्राई होने में, और गर्मियों में तो अभी ये सात आठ घंटे में ड्राई हो गई थी। और ये हमारा कोस्टर भी अच्छे से ड्राई हो गया है और ये देखिए बहुत ही आराम से निकल जाता है और ये बहुत ही सुंदर लग रही है, आप देख सकते हैं। तो इस तरह से ना आप पोस्टर बना सकते हैं। और अगर आपने भी कभी भी RESINS ART नहीं करी है, करने की सोच रहे हैं, तो बिल्कुल भी डरिए मत, आराम से कर लीजिए, बिल्कुल बन जाता है। मैंने भी फर्स्ट टाइम ट्राई किया है और ये बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगा है। अगर आप इस तरह के जो कोस्टर्स हैं, ट्रे हैं, अगर आप मार्केट या ऑनलाइन अगर आप देखते हैं ना तो काफ़ी महंगे मिलते हैं। एक बार अगर आपने RESINS ART का सामान ले लिया तो आप बहुत कुछ आप बना सकते हैं, अपने हिसाब से आप डिज़ाइन बना सकते हैं। और तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, lots of love.